भारतिय जंता पार्टी अगले महिने से परिवर्तन यात्राएं निकालेगी दोसो विदानसवा क्षेत्रों में जाएंगे बीजेपी के बड़े नेता राष्टे इस्तर के नेता जाएंगे लेकिन कोई भी स्थानिये चहरा नहीं होगा जो की प्रदेश में मुख्यमंत्री बनना चाहता है ऐसा साफ लग रहा है कि बीजेपी के जो चुनाव प्रवंदन समिति के अध्यक्ष हैं नाराण पंचारिया सयोजक हैं नाराण पंचारिया उन्होंने कारिक्रम आज जारी कर दिया है और यह साफ किया है कि यह किसी के चहरे पर यात्राएं भी नहीं होगी चुनाव छोड़िए तो बीजेपी के और से क्लियर है कि इस बार मुख्यमंत्री का कोई चहरा पहले से डिसाइड नहीं होगा मुख्यमंत्री का जो चहरा है उसकी बजाए बीजेपी राजस्तान में प्रदार मंत्री नरेंदर मोधी के चहरे पे ही चुनाव लड़ेगी बीजेपी और कमल निशान ही प्रमुख रहेगा किसी भी व्यक्ति को इस बार चहरा बनाकर इस्थानिय व्यक्ति को चहरा बनाकर यह यात्रा ही नहीं निकाली जाएगी बीजेपी ने साफ कर दिया है कि पहले से चहरा डिसाइड नहीं होगा ऐसे में देखना है कि बीजेपी में और क्या रंग सामने आते हैं आपको बता दें कि दो सितंबर को त्रिनेत्र मंदिर जो है सवाई मादवपूर में वहां से राश्च्च जेपी नड़ा इस यात्र के यात्रा करेगी यात्रा का समापन जैपूर शहर में होगा और पहली जो यात्रा है 47 विदानसवा सीटों को कवर करेगी इसी के साथ दूसरी यात्रा शुरू होगी बेनेश्वर धाम से 3 सितंबर को और इस यात्रा का आगाज करेंगे ग्रह और सैकारिता मंत्री अमिश् चत्रतों में शुरू होने वाली इस यात्रा का 19 दिन तक अलग अलग पड़ाव होते हुए 2433 किलोमेटर का सफर रहेगा और 52 विदानसवा सीटों को यह यात्रा कवर करेगी और तीसरी यात्रा जो बताई जा रही है तीसरी यात्रा 4 सितंबर को शुरू होगी जो की जैसल सिंग द्वारा ये जो हरी जंडी दिखाई जा रही है यह यात्रा प्रदेश की 51 विदानसवा सीटों को कवर करेगी किलोमेटर के हिसाब से यह सबसे लंबी यात्रा होगी यह यात्रा 2574 किलोमेटर का सफर तै करेगी चौथी जो यात्रा है वो गोगा मेडी से शुरू हो किसी को चहरा नहीं बनाएगी और इन यात्राओं के पीछे का जो मैसेज है वो धार्मिक माहोल के माध्यम से आस्था के माध्यम से जनसमूह को अपने पक्ष में करने की कोशिश है गोगा मेडी एक प्रमुख आस्था का केंद्र है जो गोगा देव चोहान है वो रामदेव जी जो रहे हैं वो प्रसिद्ध लोग देवता हैं और वहां से यात्रा शुरू होगी यह भी धर्म और जाती और यह जो संप्रदाइवाद हैं इतर यह मैसेज देते रहे हैं एक सद्भाव का प्रतीक रूप में लोग देवताओं को माना जाता है दोनों ही को तो बीजेपी एक बड़ा मैसेज यह भी देने की कोशिश कर रही है साथ ही जो प्रसिद्ध बिनेश्वर मंदिर है वो भी एक जन जन की आस्था का केंदर है और त्रिनेत्र मंदिर तो मंदिरों से यात्रा सुरू करके भारती जंता पार्टी इसको सत्ता तक कैसे लेके ज होगी तो आप हमारे साथ इस बात को देखिए और सब्सक्राइब कीजिए थेंक थ्रीशिक्स्टी को